भारत का गेहूं उत्पादन 2021-22 के फसल वर्ष में लगभग तीन प्रतिशत घटकर 10 करोड़ अड़सठ लाख चार हजार के पास पहुंच गया है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने फसल वर्ष 2021-22 के लिए चौथा अग्रिम अनुमान जारी करते हुए बुधवार को कहा कि चावल, मक्का, चना, दलहन, रैपसीड, sarson, तिलहन और गन्ने का भी रिकॉर्ड उत्पादन होने का अनुमान है। आपको बता दें कि फसल वर्ष 2021-22 जुलाई 2021 से जून 2022 तक था। मंत्रालय के अनुसार जून 2022 में समाप्त फसल वर्ष में देश का कुल खाद्यान्न उत्पादन रिकॉर्ड 31 करोड़ सत्तावन लाख दो हजार टन होने का अनुमान है। वहीं कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि इतनी फसलों का रिकॉर्ड उत्पादन सरकार की किसान हितैषी नीतियों के साथ साथ कृषकों और वैज्ञानिकों की अथक मेहनत का नतीजा है। फसल वर्ष 2021 में 20-21 में देश का खाद्यान्न उत्पादन, जिसमें गेहूं, चावल, दालें और मोटे अनाज शामिल हैं, वो रिकॉर्ड 31 करोड़ सात लाख चार हजार टन रहा था। आंकड़ों के अनुसार फसल वर्ष 2021-22 में गेहूं का उत्पादन कम यानी 10 करोड़ अड़सठ लाख चार हजार टन रहने का अनुमान लगाया गया है, जो कि पिछले वर्ष 10 करोड़ पचानवे लाख नौ हजार टन के आसपास था। दरअसल गेहूं का उत्पादन घटने से आटा में खरीदना और महंगा हो सकता है। वहीं कुल खाद्यान्न उत्पादन के 31 करोड़ सत्तावन लाख दो हजार टन के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचने का अनुमान है। दरअसल लू के कारण गेहूं के उत्पादन में गिरावट का अनुमान लगाया गया है, जिसके परिणामस्वरूप पंजाब और हरियाणा जैसे उत्तरी राज्यों में अनाज खराब हो गया है। Bureau report, market times TV.